तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ना, ये urduforbegginers यानी कि ufb का पार्ट 36 है। कौन सा पार्ट है? पार्ट 36। और आज की इस वीडियो में हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस यानी कि दोनों तरह के टेंस से बने सेंटेंसेस को उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं। जी हाँ, presentperfecttense में किस तरह के सेंटेंसेस आते हैं, उस तरह के सेंटेंस जिस सेंटेंस यानी कि जिस जुमले के लास्ट में चुका है, चुकी है और चुके हैं आता है, उस तरह के सेंटेंसेस को हम रख देते हैं presentperfecttense के अंतर्गत। ठीक है, तो चुका है, चुकी है, चुके हैं, जैसे कि मैं खा चुका हूँ, मैं जा चुकी हूँ, वे लोग दौड़ चुके हैं, वे लोग भुला चुके हैं, ठीक है, और वह जा चुकी है। तो जो भी है जिसके लास्ट में चुका है, चुकी है, चुके हैं, या फिर या हूँ ये हैं, जैसे कि मैं खाया हूँ, मैं दौड़ा हूँ, मैं खाई हूँ, वे लोग दौड़े हैं, वे लोग गए हैं, तो या हूँ ये है आता है, या फिर चुका हूँ, चुकी है, या फिर चुके हैं आता है। उस तरह के जुमले को आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीखने वाले हैं, और साथ ही साथ presentperfectcontinuoustense के सेंटेंसेस को भी। वे लोग दो घंटे से पढ़ते चले आ रहे हैं, मैं सुबह से बोलते आ रहा हूँ, मैं सुबह से पढ़ते आ रहा हूँ, ठीक है, सुबह से मैं पढ़ रहा हूँ। वे लोग पाँच सालों से पटना में रह रहे हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस को भी कैसे उर्दू में लिखा जाता है और पढ़ा जाता है इस वीडियो में सीखने वाले हैं। बहुत ही मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। और स्टार्टिंग में मैं आप लोगों को दो बातें बता देना चाहती हूँ। आप लोगों को इन दो कामों को करना बेहद ज़रूरी है, तभी आप लोग उर्दू कंप्लीट और बहुत जल्द सीखेंगे। पहला जो काम आप लोगों को करना है वो ये है, ध्यान से सुनिए, पहला जो काम करना है वो ये है कि आप लोगों को कोई भी उर्दू का किताब अपने पास रखना है। उर्दू का कितना भी क्लास का किताब क्यों ना हो, 6 7 8 9 10, कोई भी, मतलब कोई भी उर्दू का बुक होना चाहिए पढ़कर प्रैक्टिस करने के लिए। अगर आप लोग के पास बुक नहीं है तो आप लोग क्या कर लें, न्यूज़पेपर ख़रीद लें। न्यूज़पेपर में बहुत सारे पन्ने होते हैं, हर रोज़ एक एक पन्ना को पढ़िए, तो न्यूज़पेपर ख़रीद कर रख सकते हैं पढ़ने के लिए। मतलब कुछ भी होना चाहिए उर्दू पढ़ने के लिए, या तो किताब रखिए या न्यूज़पेपर रखिए या मैगजीन्स वगैरह रखिए, या फिर अगर ऑफलाइन अवेलेबल नहीं हो पा रहा है तो ऑनलाइन अवेलेबल कर लीजिए, मोबाइल से कोई भी एक बुक डाउनलोड कर लीजिए उर्दू का। लेकिन पढ़ने के लिए हर रोज़ होना चाहिए कुछ ना कुछ, उर्दू का बुक या फिर न्यूज़पेपर। ठीक है, ये पहला काम आप लोगों को करना ही करना है। जितना ज़्यादा हो सके आप लोग पढ़कर प्रैक्टिस करें, हर रोज़ आप लोगों को पढ़ना है। जिस तरह इंग्लिश बोलने के लिए हम लोग बोल बोल कर प्रैक्टिस करते हैं तभी हम लोग इंग्लिश बोलना सीख पाते हैं, उसी तरह उर्दू को सीखने के लिए उर्दू को पढ़ पढ़ कर प्रैक्टिस करना होगा। पढ़ना भी है और लिखना भी है, प्रैक्टिस करेंगे तभी आप लोग बहुत जल्द, मतलब समझिए कि आप लोग 90% सीख गए हैं, 10% और आप लोग को काम करना है और वो है प्रैक्टिस करना। थोड़ा सा और है, यहाँ पर अगर आप लोग हार मान गए तो फिर आप लोग कभी नहीं सीख पाएंगे। तो यहाँ पर दिल जान झोंक दीजिए, पूरा जी जान लगाकर यहाँ पर थोड़ा सा मेहनत कर दीजिए, फिर आप लोगों को ज़िंदगी भर मेहनत नहीं करना पड़ेगा, आप लोग कंप्लीट उर्दू सीख जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग को पीछे नहीं हटना है, जितना ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करिए। उसके साथ साथ दूसरा काम आप लोग को ये करना है कि आप लोग जब हर पार्ट में जो कुछ भी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ, हमारे साथ वीडियो को प्ले करके कॉपी कलम लेकर बैठना है और जो कुछ भी मैं आप लोग को बताती हूँ और समझाती हूँ उसको समझना है, पढ़ना है और फिर कॉपी में लिखना भी है। साथ साथ में कॉपी कलम लेकर बैठिए, जो कुछ भी मैं लिखने के लिए बोलती हूँ आप लोग लिखिए और पढ़िए। और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर वगैरह ज़रूर कर दें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें और लाइक कर दें। लाइक एक ही बार करना है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. देखिए यहाँ पर presentperfecttense से बने सेंटेंसेस को बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ, जैसे कि मैं आ चुका हूँ, मैं आया हूँ, वे लोग जा चुके हैं, उसने मिठाई खा ली खा ली है, तुम बहुत कुछ बोल चुके हो, हामिद हमारे लिए क्या क्या लेकर आया है, क्या हम लोग घर पहुँच चुके हैं, वे लोग कहाँ से पढ़ाई किए हैं, तुम किस तरह लिखे हो, वे लोग क्यों खुश हैं, तुम कैसे बच गए हो। इसको उर्दू में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए एक एक करके मैं लिखकर बताती हूँ और समझते हैं हम लोग। देखिए मैं आ चुका हूँ, ये जो जुमला है, ये जो सेंटेंस है, इसमें सबसे पहला शब्द है मैं, और मैं किस तरह से लिखा जाता है आप लोगों को मैं बताई भी हूँ। मैं इस तरह से लिखा जाता है। देखिए जब मैं लिख रही हूँ ना तो आप लोग जूम कर ले वीडियो को, जूम कर ले। अगर आप लोग को धुंधला दिखाई दे रहा है, छोटा दिखाई दे रहा है, नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या लिख रही हूँ, तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए। वीडियो को कोने में थ्री डॉट आता है, वहाँ पर क्लिक करके क्वालिटी बढ़ा ले और जूम कर ले, बड़ा कर ले, ठीक है। जहाँ पर मैं लिख रही हूँ वहाँ पर बड़ा करके देखें, एकदम बड़ा बड़ा दिखाई देगा, ठीक है। तो ये हो गया मैं, बताई हूँ ना, मीम के ऊपर ज़बर और ये हो गया बड़ी ये मैं, और नून गुन्ना, ये ऊपर बिंदु वाला न के लिए नून गुन्ना का यूज़ करते हैं, तो ये हो गया मैं। और उसके बाद से हो जाएगा ये आ। आ को, अ को उर्दू में क्या कहते हैं, अ को उर्दू में अलिफ कहते हैं। अब इसको आ बनाने के लिए आप जानते हैं क्या किया जाता है, ऊपर मद लगा देंगे, अलिफ के ऊपर मद लगा देंगे तो ये हो जाएगा आ। अलिफ से आ हो रहा था, अलिफ के ऊपर मद लगा दिए तो आ, तो मैं आ। और उसके बाद से क्या है, चुका। चुका, इस चुका में सबसे पहला अक्षर है चू, चौ को उर्दू में कहते हैं चे, लिख दीजिए, ये हो गया चे से चौ, लेकिन यहाँ पर क्या है, चू है, और चू में कौन सा वाला ऊ की मात्रा है, छोटा वाला ऊ की मात्रा है। तो छोटा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग सिर्फ ऊपर पेश लगा देते हैं, तो चे के ऊपर हम लोग पेश मान लेते हैं, क्योंकि लिखेंगे नहीं पेश, ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है, तो चे के ऊपर पेश मान लिए तो ये हो गया चू। और का, का को उर्दू में क्या कहते हैं, काफ कहते हैं। यहाँ पर आधा काफ लिख दीजिए, आधा काफ से क हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, तो काफ में अलिफ जोड़कर का, तो मैं आ चू का, मैं आ चुका। और यहाँ पर है हूँ, हूँ को किस तरह लिखा जाता है उर्दू में, जी हाँ इस तरह से लिखा जाता है हूँ। मैं आप लोगों को बताई हूँ ना, इसके पहले वाले वीडियो में भी और उसके पहले वाले वीडियो में भी बहुत बार बता चुकी हूँ कि हूँ इस तरह से लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि हूँ लिखने के लिए क्या करते हैं, हे होता है, हे के ऊपर पेश और वाव लगाकर हु और ऊपर चांद वाले न के लिए नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। इन तीनों को जोड़ देते हैं तो इस तरह हूँ लिखा जाता है। देखिए हे के बड़ा हूँ जो है ना, इस हूँ में बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, तो बड़ा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए इस हे के ऊपर पेश लगाकर और वाव जोड़ दिए तो ये तो हु हो गया, लेकिन इसके ऊपर क्या है, चांद वाला न है, चांद वाला न के लिए नून गुन्ना का यूज़ किए हम लोग, ठीक है। और इन तीनों को जोड़ देते हैं तो देखिए ये जो हे है ना, हे से हा होता है, ये ये हे अपना शक्ल चेंज कर लेती है जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो हे इस तरह अपना शक्ल बना लेती है और वाव इसी में आकर जुड़ जाता है ऐसे। तो हे के ऊपर पेश और वाव और नून गुन्ना ले जाकर चिपका दीजिए तो ये हूँ इस तरह से लिखा जाता है। और इसी हूँ को मैं यहाँ पर लिखी हूँ, ठीक है। तो इसी वजह से आप लोग याद कर लीजिए कि हाँ हूँ इस तरह से लिखा जाता है, है इस तरह से लिखा जाता है, है में अगर ऊपर बिंदु वाला ना है तो इस तरह से लिखा जाता है। इसको याद कर लीजिए क्योंकि कभी कभी ना हिंदी भी गलत कुछ लोग लिखते हैं। अब देखिए हूँ सही तरीके से इस तरह से लिखा जाता है, लेकिन कुछ लोग हिंदी में हूँ को इस तरह से लिखते हैं जबकि ये गलत है। हूँ में छोटा वाला ऊ दे देते हैं जबकि ये गलत है, बड़ा वाला ऊ रहेगा, ठीक है। और फिर आप लोग हिंदी देखकर जब उर्दू लिखेंगे तो फिर गलत हो जाएगा क्योंकि हिंदी भी गलत लिखा जाता है, कुछ लोग लिखते हैं। तो हिंदी पढ़ना जाए डायरेक्ट उर्दू ही याद कर ले कि हाँ इस तरह उर्दू में हूँ लिखा जाता है, ठीक है। तो मैं आ चुका हूँ हो गया। उसके बाद से है मैं आया हूँ, इसको कैसे लिखा जाएगा? मैं तो आप लोग जानते हैं लिखना, ये हो गया मैं, ठीक है। आया, अलिफ के ऊपर मद जोड़ दिए तो ये हो गया आ, और या, या को उर्दू में कहते हैं ये, तो ये हो गया ये से य, लेकिन ये में क्या है, आ की मात्रा है, या है, तो इस ये में अलिफ जोड़ दीजिए तो ये में अलिफ जुड़कर या, तो मैं आया। और फिर से हूँ है, हूँ किस तरह लिखा जाता है, इस तरह लिखा जाता है, फिर से लिख दीजिए हूँ, मैं आया हूँ, हो गया, बात ख़त्म। कितना आसानी से लिख लिए दो सेंटेंस। और ये कौन सा सेंटेंस है, तो present perfect continue, presentperfecttense का ये सेंटेंस है। कितना आसान है लिखना। वे लोग जा चुके हैं, तो वे लोग, ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ कैसे लिखा जाता है। वाव से वाह और हे से ह, वह, और लाम के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए, लो, और गाफ से गा, वह लोग। इसको वह लोग भी पढ़ा जाता है और वे लोग भी पढ़ा जाता है। तो ये हो गया वे लोग या फिर वह लोग, दोनों पढ़ सकते हैं। तो वे लोग, और फिर उसके बाद से क्या है, जा, जा को उर्दू में कहते हैं जीम, और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये हो गया जा। और उसके बाद से चुके, चे से च होता है और चे के ऊपर पेश मान लिए तो बड़ा वाला, बड़ा वाला बोल रही हूँ, छोटा वाला चू हो जाएगा कि चू में छोटा वाला ऊ की मात्रा है ना, तो चे के ऊपर पेश मान लिए तो चू, और के, क को उर्दू में कहते हैं काफ, तो ये हो गया काफ, लेकिन काफ से तो क हुआ ना, यहाँ पर के है यानी कि काफ में ए की मात्रा है, तो काफ के नीचे ज़ेर मानकर और इसमें बड़ी ए जोड़ दिए, तो काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जुड़कर ये हो गया के, तो चू और के, तो वे लोग, वे लोग, ये वे लोग या फिर वह लोग, वे लोग जा चुके, ये हो गया चू और के, चुके और हैं, हैं किस तरह लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है, हैं, ठीक है।
हे के ऊपर ज़बर और हे के ऊपर ज़बर और बड़ी ये जुड़कर है और नून गुन्ना है। वही मैं बोल रही हूँ कि है, हूँ, हो, ये तीन चीज़ें जो है ना आप लोग याद कर लीजिए। यहाँ पर मैं बॉक्स बनाकर लिख भी दे रही हूँ। है, ये वाला जो नॉर्मल है ना, इसके लिए उर्दू में इस तरह है लिखा जाता है, और ऊपर वाला बिंदु वाला अगर है है ये बिंदु वाला ना है है में, तो इसके लिए उर्दू में इस तरह से है लिखा जाता है, ठीक है। हूँ इस तरह से लिखा जाता है, याद कर लीजिए हूँ, ठीक है। और हो इस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया हो, ठीक है। दो तीन चीज़ें आप लोगों को याद, और मैं, मैं भी याद कर लीजिए, मैं इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, ये पांच चीज़ें याद कर लीजिए, आसानी से कोई भी सेंटेंस आप लोग लिख लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया, वे लोग जा चुके हैं। उसके बाद से उसने मिठाई खा ली है, तो उसने मिठाई खा ली है, सबसे पहले लिखिए उसने, अलिफ के ऊपर पेश मान लेंगे तो ऊ हो जाएगा ना, तो ये हो गया अलिफ, और इसके ऊपर पेश मान लिए तो ऊ हो गया, और ये हो गया सीन से स, उस हो गया, और उसके बाद से नून, और उसके बाद से नून के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ने, तो उस और ने। भले ही यहाँ पर उसने एक ही में लिखा हुआ है, लेकिन जब उर्दू में लिखेंगे तो आप अलग अलग लिखेंगे, उस अलग लिखेंगे और ने अलग लिखेंगे। अलिफ के ऊपर पेश मानकर ऊ और सीन से सा उस, और नून के नीचे ज़ेर जोड़कर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ने, उसने। आप चाहें तो एक में भी लिख सकते हैं, ये सीन का आधा भाग मिटाकर, सीन का आधा भाग ये जो है ना मिटाकर, और इसी में ये ने ले जाकर, ये वाला जो ने है इसी में ले जाकर जोड़ दीजिए, ऐसे ऐसे ले जाकर जोड़ देंगे तो उसने लिखा जा सकता है, ठीक है। आप अलग अलग भी लिख सकते हैं, एक में भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर एक में लिखा हुआ है तो यहाँ पर भी मैं एक ही में लिख दे रही हूँ। देखिए अलिफ के ऊपर पेश मानकर ऊ, सीन से सा और नून के नीचे ज़ेर बड़ी मानकर जे ने, तो उसने, ठीक है। आप चाहे तो अलग अलग भी लिख सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर अलग ही अलग लिखा जाता है, तो मैं अलग ही अलग लिखूँगी, ठीक है। चलिए उसने और मिठाई, मिठाई लिखना आसान है, मीम से माँ, और देखिए मीम से माँ तो हो गया, ध्यान दीजिए मी जो है इसमें कौन सा वाला ई की मात्रा है, छोटी वाली ई की मात्रा है, तो मीम के नीचे ज़ेर मान लेंगे तो छोटी ई हो जाएगा, तो मीम के नीचे ज़ेर मान लिए मी हो गया, छोटी मी, और ठा है, ठा किस तरह से लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है ठ, ये हो गया ठ, और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो ठा हो गया, तो मी ठा और ई, मैं आप लोगों को बताई हूँ अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर छोटी ई जोड़ देते हैं तो इसको ई पढ़ा जाता है, लेकिन हमज़ा से भी, भी तो आ होता है, हमज़ा के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें छोटी ए जोड़ दिया जाता है तो ये दोनों जोड़ कर भी इसको भी ई पढ़ा जाता है, इन दोनों को जोड़ दिया जाता है तो ये जो हमज़ा है ना ये छोटा हो जाता है और ये जो ये है ये इस तरह बन जाता है, तो हमज़ा के नीचे ज़ेर और छोटी ई जुड़कर ये इसको भी बड़ी वाली ई पढ़ा जाता है और इसको भी बड़ी वाली ई पढ़ा जाता है, दोनों को ई पढ़ा जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो है ना ये वाले ई का यूज़ करेंगे, बड़ी वाली ई का। यहाँ पर ये वाले ई का यूज़ क्यों नहीं किए, अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर छोटी है, क्योंकि मीठ यहाँ पर मी और ठा था, और यहाँ पर ये वाले ई का यूज़ करते हैं तो दो ठो अलिफ हो जाता, जबकि दो ठो अलिफ एक साथ नहीं लिखा जाता है, गलत हो जाएगा। इसीलिए मीठा तो था लेकिन ई लिखने के लिए ये वाले ई का यूज़ किए।
ठीक है, तो मिठाई। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो मी हो गया और ठ में अलिफ जुड़कर ठा और हमज़ा के नीचे ज़ेर और छोटी ए जुड़कर ई, तो मिठाई हो गया। और उसके बाद से खा, ख को इस तरह से लिखा जाता है, ये हो गया काफ से क और काफ में एच जोड़ देते हैं, ये वाला है तो ख, और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए तो खा हो जाएगा। और उसके बाद से ली, ली देखिए कितना लिखना आसान है, ये हो गया लाम, आधा लाम से ल और इसके नीचे ज़ेर मानकर और इसमें ये छोटी ये जोड़ दी है तो ली, लाम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ये ली हो गया, बड़ी वाली ली। और है, उसने मिठाई खा ली और लास्ट में क्या है, है, है किस तरह लिखा जाता है, देखिए ऊपर बिंदु वाला ना नहीं ना है, है में यानी कि है इस तरह से लिखा जाता है उर्दू में, यहाँ पर लिख दीजिए है। ठीक, आगे बढ़िए, उसने मिठाई खा ली है हो गया। तुम बहुत कुछ बोल चुके हो, तो तुम लिखना आसान है, इस तरह से लिखा जाता है तुम, ते के ऊपर पेश और मीम से मा तुम। और बहुत, बहुत लिखना भी आसान है, बे से बा होता है ना, देखिए ये बे से बा हो गया, इस तरह से बे लिखा जाता है, इसी का आधा भाग ले लिया गया है ये वाला भाग, तो ये हो गया बे से ब। और हु है, हे जानते हैं आप लोग, ये हो गया हे, और हे के ऊपर पेश मान लिए तो हु और ते से त, ये हो गया त, बहुत, बहुत। ठीक, कुछ काफ से का हो गया और काफ के ऊपर पेश मान लिए तो छोटा वाला कु हो गया। और छ, छ को किस तरह से लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं, छ इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, और इसी को यहाँ पर ले जाकर जोड़ दिया गया है तो छ कु और छ कुछ। और बोल, बे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए तो बो और लाम से ल बोल, ये हो गया ना, लाम जरा मैं अच्छा से लिख दूँ, हाँ लाम से ल बोल हो गया। और चुके, चुके मैं अभी लिख कर बताई, कहाँ था, चुके लिख कर नहीं बताई हूँ, ये है चुके, चुके लिखे थे यहाँ पर, इस तरह लिखा जाएगा चुके। कितना आसान है चुके लिखना। बोल चुके और हो, हो देखिए किस तरह से लिखा जाता है, इस तरह उर्दू में लिखा जाता है, हो गया हो, सिंपल। इतना आधा सेक्शन हम लोग कंप्लीट कर लिए। अब इसको ज़रा मैं फास्ट करूँगी, इतना से तो आप लोग को समझ में आ गया होगा और प्रैक्टिस हो ही गया होगा कि किस तरह लिखा जाता है उर्दू में इस तरह के सेंटेंसेस को। अब चलिए मैं ये वाले सेक्शन को थोड़ा फास्ट करूँगी। यहाँ पर गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है। देखिए आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, और इस एफर्ट के लिए, इस मेहनत के लिए, इतना मेहनत मैं आप लोगों के लिए करती हूँ तो लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। हामिद, हामिद कैसे लिखेंगे, हे से हा होता है, इसमें अलिफ जोड़ दिए, ठीक है, तो ये हो गया हा, हा हो गया। उसके बाद से मी, माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, और मीम के नीचे ज़ेर मान लिए तो मी हो गया, क्योंकि छोटी वाली ई की मात्रा है ना मी में, तो माँ के नीचे, इस मीम के नीचे ज़ेर मान लिए तो मी, और दाल से द तो मिद, हाँ मिद, हामिद हो गया। हमारे, हमारे कैसे लिखा जाएगा, ये हो गया हे, हे से ह, और इसी में मीम जोड़ दीजिए और मीम में अलिफ, तो ये हो जाएगा माँ, ह माँ, और रे से र होता है, और रे के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी जोड़ दिए तो रे हो गया, तो ह मारे, हमारे, हामिद हमारे लिए, लिए में देखिए, लिए में क्या है, ल है सबसे पहले, तो ये तो लाम से ल हो गया, ठीक है, और लाम के नीचे ज़ेर मान लिए तो क्या हो गया, लाम के नीचे ज़ेर मान लिए तो छोटी वाली ली हो गया, लाम के नीचे ज़ेर मान लिए तो ली, और उसके बाद से ये हो गया ए, लिए, ठीक है, ए नॉर्मल, बड़ी ए से ए लिख सकते हैं। या फिर मैं आप लोगों को क्या बताई हूँ, अलिफ से आ होता है और अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी ए जोड़ते हैं तो भी, तो इसको क्या पढ़ा जाता है, ए पढ़ा जाता है। या फिर हमज़ा से भी अ होता है और हमज़ा के नीचे बड़ी ए लगाकर बड़ी ए जोड़ दिया जाता है तो इसको भी ए पढ़ा जाता है। जब इसको जोड़ेंगे तो कैसे जुड़ जाएगा ये दोनों, हमज़ा ये जो बड़ी है ना ये इस तरह से हो जाएगा और ये हमज़ा जो है ना ये छोटा होकर इसके ऊपर आ जाएगा, तो हमज़ा के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जुड़कर इसको भी ए पढ़ा जा सकता है। तो ये जो है लिए, आप लोग इस तरह से भी लिए लिख सकते हैं और लाम के नीचे ज़ेर जुड़कर ली, और ये वाला जो ए है ना, ये वाला ए, इसको भी लाकर ऐसे जोड़ सकते हैं इसमें लिए। तो इस तरह से भी लिए लिए लिखा जा सकता है और इस तरह से भी लिखा जा सकता है, दोनों तरह लिख सकते हैं, ठीक है। खैर आप लोग देख लीजिए, इस तरह से लिख सक-, अगर आप लोग इस तरह लिखना चाहते हैं तो इस तरह से भी लिए लिख सकते हैं और इस तरह से लिखना चाहते हैं तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हामिद हमारे लिए हो गया है, हामिद हमारे लिए क्या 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 किस तरह से लिखा जाता है ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। ये हो गया आधा क से आधा काफ से आधा क, और ये हो गया य से या, य से ये जो है ना ये से य हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए तो ये में अलिफ जुड़कर या, तो क या। लेकिन यहाँ पर क्या है, दो बार क्या है, क्या क्या, तो इसको भी दो बार आप लोग लिखिए, क्या क्या, है ना। तो हमारे लिए क्या क्या, हामिद हमारे लिए क्या क्या लेकर, लेकर लिखना आसान है, लाम के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ए जोड़ दिए तो ये हो गया ले, और काफ से क होता है और रे से र, कर, क्या क्या लेकर आया। दोनों को एक में भी लिख सकते हैं, लेकर, यहाँ पर लेकर एक ही में लिखा गया है ना, तो इसको भी आप लोग अलग अलग लिखने लिखने के बजाय एक में लिख सकते हैं। कैसे, ये जो लाम के नीचे ज़ेर जोड़कर बड़ी ए जुड़े हैं ना, इस बड़ी ए को काफ में, इस काफ में जोड़ दीजिए, मतलब बड़ी ए अपना शक्ल इस तरह बना लेगी और काफ, ये जो काफ है ना यहाँ पर आकर ऐसे जुड़ जाएगा और ये जो रे है इसी में आकर ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये एक में लिखा गया लेकर, आप चाहते चाहते तो अलग अलग भी लिख सकते हैं और चाहेंगे तो इस एक में भी लिख सकते हैं। तो हामिद हमारे लिए क्या क्या लेकर आया, अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ और ये में अलिफ जुड़कर या, आया, और उसके बाद से है, है लिखना आसान है, ये हो गया है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क है ना, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये सारा सवालिया जुमला है जिसमें सवाल, जिस जुमले से सवाल पूछा जाता है उस तरह के जुमले को कहते हैं सवालिया जुमला। तो हामिद हमारे लिए क्या क्या लेकर आया है, ये एक सवालिया जुमला है, लिख दिए इसको। आगे बढ़िए, क्या हम लोग घर पहुँच चुके हैं, तो ये हो गया, इसको मैं मिटा दे रही हूँ, ये हो गया क्या, ठीक है, थोड़ा मैं फास्ट लिखती हूँ ना तो हैंडराइटिंग थोड़ी सी बदसूरत दिखने लगती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। क्या हो गया? और हम लोग, हम लोग भी लिखना आसान है। ये हो गया हम और ये हो गया लो और ग, लोग, हम लोग। और घर, ये हो गया घ और ये हो गया र, घर। पहुँच, पहुँच भी लिखना आसान है। देखिए पे का ये आधा भाग हो गया, पे से प हो गया, और हूँ, हे आप लोग जानते हैं, ये हो, हे हो गया, ठीक है, ये हे, हे हो गया ना। और हे के ऊपर पेश मान लेंगे तो हु हो जाएगा, क्योंकि हु में छोटा वाला ऊ की मात्रा है, सिर्फ पेश ऊपर मान लेंगे तो हु हो जाएगा। बड़ा वाला ऊ रहता तब ना वाव लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर बड़ा वाला ऊ नहीं है, छोटा वाला ऊ है तो ऊपर पेश लगाती है तो हु हो जाएगा। और ऊपर देखिए चांद वाला ना है ना, तो इसके लिए आप लोग नून का यूज़ करेंगे और फिर चे यहाँ पर जोड़ देंगे, ठीक है। ये बीच में था इसीलिए नून ज़ाहिरा का हम लोग यूज़ किए, अगर लास्ट में रहता तो हम लोग नून नून ना का ही यूज़ करते हैं, लेकिन ऊपर वाला चांद वाला ना था बीच में, तो इसलिए नून का यूज़ कर दिए, नून ज़ाहिरा का जिसमें नुक्ता रहता है। तो पे से प है के ऊपर पेश जुड़कर हु और नून से ऊपर वाला चांद वाला ना और चे से चा, तो ये हो गया पहुँच, ठीक है। और चुके, चुके लिखना आसान है, ये हो गया चुके। और उसके बाद से क्या है, हैं, हैं ऊपर बिंदु वाला है ना, हैं ऊपर वाले बिंदु वाला ना है, तो ये हो गया पहुंच चुके हैं। तो क्या हम लोग घर पहुंच चुके हैं, कितना आसानी से लिख लिए। उसी तरह है वे लोग कहाँ से पढ़ाई किए हैं, वे लोग कहाँ से पढ़ाई किए हैं, तो सबसे पहले वे लोग लिख दीजिए, लिख दिया गया। और कहाँ, कहाँ भी मैं आप लोगों को बताई हूँ लिखना, इस तरह से लिखा जाता है कहाँ, ठीक है। और से, ये हो गया से, और पढ़ाई, पे से प हो गया, और ये हो गया ढा और ई, ये हो गया बड़ी वाली ई, तो पढ़ाई, पढ़ाई किए, अभी मैं बताई ना किए आप लोग। अच्छा, जिस तरह लिए लिखा गया था ना, यहाँ पर लिए में यहाँ पर ल था, बस यहाँ पर क्या आ गया है की, यानी कि क आ गया है, बाकी सब तो उसी तरह है। यहाँ पर लिए है और यहाँ पर किए है, बस ल और क का फ़र्क है, बाकी सब उसी तरह है। तो यहाँ पर जो लाम था ना, बस यहाँ पर काफ कर दीजिए, तो किए। तो वह लोग कहाँ से पढ़ाई किए और हैं, लास्ट में हैं जोड़ दीजिए, क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, हो गया ख़त्म कहानी। आगे बढ़िए, तुम किस तरह लिखे हो, तुम किस तरह लिखे हो, तो तुम लिख दीजिए ऐसे, किस इस तरह हो जाएगा, और तरह, तो से त, रे से र और हे से ह, ये हो गया तरह। और लिखे, लाम से ल, लाम के नीचे ज़ेर मान लिए तो ये छोटी वाली ली हो जाएगा, और ख तो आप लोग जानते हैं, ये हो गया ख, और खे है ना यहाँ पर एक ही मात्रा, तो ख के नीचे ज़ेर मानकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ली और खे, लिखे हो गया। और हो, हो इस तरह से लिखा जाता है। तो तुम किस तरह लिखे हो, कितना आसान है, लिख दिए हम लोग। वे लोग क्यों खुश हैं, वे लोग ये हो गया वह और लो और ग, वह लोग हो गया, और क्यों ये हो गया क्यों, क्यों भी लिखना मैं आप लोगों को बताई हूँ, इस तरह क्यों लिखा जाता है। और खुश, खुश भी लिखना बताई हूँ, ये हो गया खुश, और हैं, ये हो गया हैं।
वे लोग क्यों खुश हैं, ख़त्म कहानी। बहुत सारे लोग देखकर जलते हैं दूसरे लोगों को, जब दूसरे लोग खुश रहते हैं सवाल आता है वो लोग क्यों खुश हैं, उन लोग को खुश नहीं रहना चाहिए, दुखी उदासी में रहना चाहिए, ठीक है ना, वे लोग क्यों खुश हैं। आगे बढ़िए, तुम कैसे बच गए हो, ये कैसे लिखेंगे आप लोग, तुम कैसे, ये हो गया काफ के ऊपर ज़बर और ये ये जुड़कर कै और सिन के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर से, कैसे बच, बे से ब और चे से च, ये हो गया ब और ये हो गया च, इसमें बे है और चे है, बच और गए। देखिए गए भी लिखना आसान है, ये हो गया गाफ से ग और ए जिस तरह था यहाँ पर, ए लिए में लास्ट में ए और उसके बाद से किए में लास्ट में ए, किए, किए में लास्ट में ए, उसी तरह गए, गाफ से तो ग हो गया और ए जो है ना इसके लिए आप लोग इस तरह लिख दीजिए, ये से ए, तो गए और हो, ये हो गया हो, तुम कैसे बच गए हो, इतना आसानी से लिख लिए। इसी तरह तो आप लोगों को लिखना है। अब चलिए मैं फिर से बोर्ड मिटाती हूँ और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से बने सेंटेंसेस, मतलब सब मिला जुला कर एक बार फिर से मैं बोर्ड पर लिखकर और उर्दू में लिखकर उसको समझा दे रही हूँ। और पढ़ना भी कैसे पढ़ा जाएगा ये तो आप लोग कुछ कुछ तो जानते हैं सेंस लगाने का, वो भी मैं आप लोग को बता दे रही हूँ थोड़ा सा, और फटाफट वीडियो का दी एंड करते हैं। चलिए अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले सकते हैं, थोड़ा सा रफ टाइप का दिख रहा है बट ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए फिर से यहाँ पर बोर्ड पर ध्यान दीजिए, मैं लिख दी हूँ presentperfectcontinuoustense से बने सेंटेंस को। ज़्यादा मैं नहीं लिखी हूँ क्योंकि ये आसान है, हम लोग सुबह से पढ़ते आ रहे हैं। क्या तुम दो घंटों से बोल रहे हो, वह हैदराबाद में पाँच सालों से रह रही है, तो इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे लिखा जाएगा देख लीजिए। उसी तरह फंडा तो वही रहेगा लिखने का, सबसे पहला शब्द उसके बाद वाला शब्द फिर उसके इसी तरह रहेगा, और जिस जिस तरह लिखा गया है उस तरह। हम लोग, तो सबसे पहले हम लोग लिख दीजिए, हम लोग लिख दिया गया यहाँ पर, हम और उसके बाद से लोग, हम लोग। उसके बाद से सुबह, सुबह लिखना आसान है, स्वाद से स, बे से ब और हे से ह, सु से के ऊपर पेश मान लिए तो सु और बे से ब और हे से ह, सुबह से, से इस तरह से लिखा जाता है। पढ़ते, ये हो गया प और ढ और ते, पढ़ते, ते के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए, पढ़ते। आ, ये हो गया आ और रहे, ये हो गया रहे, रे से र, हे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए रहे, और है, है ऊपर बिंदु वाला ना रहेगा, है। वो लोग पढ़ते आ रहे हैं, हम लोग सुबह से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। लास्ट में ऊपर वाला बिंदु वाला ना क्यों लगा, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है ये प्लूरल है, हम लोग में एक से ज़्यादा लोग हैं, इसे लास्ट में है लग रहा है, ठीक है। अगर इस तरह रहता कि वह सुबह से पढ़ते आ रही है, तब वह से पता चल रहा है कि सिंगुलर है, तब लास्ट में है लगता, लेकिन यहाँ पर हम लोग एक से ज़्यादा प्लूरल का बोध हो रहा है तो है लग रहा है, ठीक है। क्या तुम दो घंटों से बोल रहे हो, तो सबसे पहले क्या लिखिए, क्या लिख दिया गया, और तुम, तुम लिख दिया गया। उसके बाद से दो, दो इस तरह से लिखा जाता है, दाल के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए दो, और घंटे, ये हो गया घ, और ऊपर वाले बिंदु के लिए ये ना यूज़ करेंगे नून ज़ाहिरा का, क्योंकि बीच में ना है, लास्ट में ना रहता तो नून गुन्ना का यूज़ करते, बीच में ना आ जा रहा है न। और टे, ट को उर्दू में कहते हैं टे, और टे से तो ट हो गया, लेकिन एक ही मात्रा में बदलने के लिए इस टे के नीचे ज़ेर मानकर और बड़ी ये जोड़ दिए, टे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़कर ये हो गया टे। तो घंटे, घंटे, दो घंटे से, स सीन के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी जोड़ दिए तो से, और बोल, ये हो गया बे के ऊपर पेश मानकर वाव जोड़ दिए बो, और लाम से ला बोल, ठीक। और रहे, रे से र और हे के नीचे ज़ेर मानकर बड़ी ये जोड़ दिए है, बोल रहे, और ये हो गया हो, हो। क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, क्या तुम दो घंटों से, दो घंटे से बोल रहे हो, कितना आसानी से लिख दिया गया। इस तरह से आप लोगों को अब क्या करना है, मैं बहुत कम लिखी हूँ, आप लोगों को अपने हिसाब से सबसे पहले हिंदी में सेंटेंसेस को लिखना है और तब उसको उर्दू में लिखकर प्रैक्टिस करना है। इसीलिए मैं ज़्यादा नहीं लिखी हूँ, कम लिखी हूँ, ताकि आप लोग सोचें सबसे पहले सेंटेंस को हिंदी में सोचकर लिख ले अपने कॉपी में, और तब आप लोगों को उर्दू में उसको लिख लिख कर प्रैक्टिस करना है, ठीक है। वह हैदराबाद में पाँच सालों से रह रही है, तो वह, ये हो गया वह, हैदरा, हैदराबाद। देखिए हैदराबाद कैसे बना है, हैदराबाद उर्दू में जो है ना लिखा जाता है सबसे पहले हैदर और उसके बाद से आबाद, ठीक है, तब बनता है हैदराबाद, पढ़ा जाता है। देखिए हैदर कैसे लिखेंगे, ये हे से ह हो गया, इसमें ये जोड़ दिए, हे के नीचे, हे के ऊपर ज़बर मानकर और बड़ी ये जोड़ दिए तो है, दाल से द और रे से र, हैदर हो गया। आबाद, अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ, बे में अलिफ जुड़कर बा और दाल से द, इस तरह लिखा जाता है हैदराबाद। उर्दू में हैदराबाद लिखा जाता है, लेकिन हिंदी में क्या लिखा जाता है, इसी को हैदराबाद लिखा जाता है। तो भले ही उर्दू में लिखा जाता है हैदराबाद, लेकिन पढ़ा क्या जाता है हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद लिखा जाता है लेकिन हैदराबाद पढ़ा जाता है, ठीक है। और मैं, ये हो गया मैं, तो वह हैदराबाद में पाँच, पाँच कैसे लिखा जाएगा, पी में लिख जुड़कर पा, और पाँच अगर मैं हिंदी में यहाँ पर लिखूँ पाँच तो इस तरह से लिखा जाएगा। देखिए तो पे में अलिफ जुड़कर तो पा हो गया, ऊपर बिंदु वाले न के लिए यहाँ पर नून का यूज़ करेंगे, ऊपर नून से ये हो गया ऊपर वाले बिंदु वाला ना, और ये हो गया चे से च, तो ये हो गया पाँच। सालों, सीन में अलिफ जुड़कर सा और लाम के ऊपर पेश मान कर वाव जुड़ दिए लो, और ये जो है बिंदु वाला ना, इसके लिए नून गुन्ना का यूज़ करेंगे। लास्ट में ऊपर वाला बिंदु वाला ना था इसीलिए नून गुन्ना का यूज़ किए, लेकिन यहाँ पर बीच में था पा और बीच में था ये चांद वाला ना, इसीलिए यहाँ पर नून ज़ाहिरा का यूज़ हुआ, ठीक है। यहाँ पर लास्ट में नून गुन्ना था इसीलिए लास्ट में ये नौ था इसीलिए नून गुन्ना का यूज़ हुआ, ठीक है। और से, ये हो गया से, और रह, रह रे से रह, है से रह, और रही, रे से रह, हे के नीचे ज़ेर मानकर छोटी जुड़ दिए रही, और है, ये हो गया है।
तो वह हैदराबाद में पाँच सालों से रह रही है। ये हो गया, कितना आसानी से लिख लिया हम लोग, ठीक है। तो अब इसी तरह आप लोगों को, आप लोगों का होमवर्क ये है कि आप लोग प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से बने सेंटेंसेस को, दस सेंटेंस को सबसे पहले हिंदी में अपने कॉपी में लिखेंगे और उसको उर्दू में लिखने की और पढ़ने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर फ़िलहाल मैं पढ़ना भी बता दे रही हूँ कैसे, अगर उर्दू में इस तरह का सेंटेंस लिखा हुआ है तो आप लोग कैसे पढ़ेंगे। पहला दूसरा मैं आप लोग को नहीं बताऊँगी, ये आप लोगों का होमवर्क है, ये आप बोल सकते हैं, ये आप लोगों का होमवर्क है। पहला और दूसरा क्या पढ़ा जाएगा कमेंट में आप लोग लिख कर बताइए बताइए कि ये दोनों क्या लिखा गया है और इसको क्या पढ़ा जाएगा। कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा, ये आप लोगों का होमवर्क है, ठीक है। और तीसरा चौथा मैं आप लोगों को पढ़कर बता दे रही हूँ कि कैसे इन दोनों सेंटेंस को पढ़ना है। सबसे पहले देखिए वह है और ह है, ये तो डायरेक्ट साफ साफ दिख जा रहा है कि वह पढ़ा जाएगा। चे में लिप जुड़कर चा और रे से रा, ये चार पढ़ा जाएगा, वह चार। सिन में लिप जुड़कर सा और लाम के ऊपर पेश जुड़कर लो और लाम के ऊपर पेश और वाव जुड़कर लो। देखिए यहाँ पर नून गुन्ना छोड़ दी हूँ मैं, गलती से हो जाता है कभी कभी, यहाँ पर नून गुन्ना रहेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सालों, वह चार सालों, और ये हो गया से, वह चार सालों से, ते है, ते है ना यहाँ पर ते है और ये मेले जुड़कर या, तया और री, तैयारी, यानी कि वह चार सालों से तैयारी करते आ रहा है, इसी तरह पढ़ा जाता है। इसी तरह आप लोगों को भी इस तरह के ये वाला दोनों जो सेंटेंस है पढ़ना है और कमेंट में लिखकर बताना है कि ये दोनों सेंटेंस क्या पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो वह चार सालों से तैयारी, ध्यान से देख लीजिए, तैयारी इस तरह से लिखा जाता है, तैयारी करते आ रहा है, ठीक है। ये देखिए तुम और लोग, तुम लोग ब द ल बदल, चे से च, ऊपर मान लेंगे चू और के, ये क्या हो गया चुके, तुम लोग बदल चुके हो। तो देखिए कितना आसानी से लिख लिया। या फिर आप लोग, आप लोग लिखना है तो कैसे लिखेंगे, अलिफ के ऊपर मत जुड़कर आ और पे से प, ये हो गया आप, और लोग, ये हो गया लोग, और बदल, बदल चुके हैं, आप लोग बदल चुके हैं। तो ये हो गया, इस तरह से लिख सकते हैं। अब आप लोग को खुद से ही सबसे हिंदी से उर्दू में लिखने वाला बात है, वो आप लोग सबसे पहले हिंदी में सेंटेंस को लिखेंगे और उर्दू में उसको प्रैक्टिस करेंगे। और ये जो होमवर्क दी हूँ मैं उर्दू में लिखा हुआ दी हूँ, आप लोगों को इसको पढ़ना है और कमेंट में लिखकर बताना है क्या लिखा गया। चलिए I hope आप लोग को समझ में आया होगा। आज के इस वीडियो में आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आ गया होगा मुझे लगता है कि, और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही हैं। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट लेने का मौका मैं दे दे रही हूँ। चलिए, तो कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, और अगले पार्ट में हम लोग आगे के टॉपिक को समझेंगे। अब पास्ट टेंस आप लोग का स्टार्ट होगा जिसके लास्ट में था, थे, थी आता है। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। वीडियो को शेयर वगैरह नहीं किए हैं तो ज़रूर शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ, वीडियो अच्छा लगा है, समझ में आया है तो लाइक करके ही जाए, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।